क्या आप आज के मोटिवेशन के लिए तैयार हैं? तो चलिए आज का मोटिवेशन आप लोगों के लिए, रास्ते मुश्किल हैं, रास्ते मुश्किल हैं पर मंजिल जरूर पाएंगे, रास्ते मुश्किल हैं पर मंजिल जरूर पाएंगे। ये जो किस्मत अकड़ कर बैठी है ना दोस्त, ये जो किस्मत अकड़ कर बैठी है ना दोस्त, इसे भी हम जरूर हराएंगे। कुछ इसी जज्बे के साथ आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आज के सेशन में आप लोगों के लिए क्या खास होने जा रहा है उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, Direction and Distance Test. आज हम बात करने वाले हैं दिशा एवं दूरी परीक्षण। लास्ट क्लास जो हमारी पिछली क्लासेस थी उसमें हमने ऑर्डर एंड रैंकिंग का पार्ट कवर करा था। तो आप प्लेलिस्ट में जाकर सारी क्लासों को लीजिए। हमारी सारी फैकल्टी आपके सभी, सभी सब्जेक्ट्स को कवर करते हुए वन बाय वन प्रोसेस से आपको पढ़ा रही है डिटेल में। तो आप ज्वाइन कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा Brain Bucks को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्त, दोस्तों तक पहुंचाइए। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखो डायरेक्शन में जो समझने वाली बात है, सबसे पहले उन चीज़ों को समझते हैं। देखो आपके सामने सपोज एक हमने एक कच्चा चित्र तैयार किया। क्या करा? एक कच्चा चित्र, ठीक है, कच्चा चित्र अच्छा लगता है, कच्चा चित्र। तो आप देख पा रहे होंगे जब भी डायरेक्शन की बात होगी हमेशा यहां पे होगा, यहां पे आपका ईस्ट होगा, ईस्ट यानी पूर्व दिशा। यहां पे इसके ईस्ट के तुरंत ऑपोजिट कौन होती है? वेस्ट होती है, पश्चिम दिशा, और नॉर्थ ऊपर की तरफ होती है, ठीक है, नॉर्थ और नॉर्थ के अपोजिट साउथ। तो आपको ध्यान क्या रखना है, आपको ध्यान क्या रखना है, ये जो डायग्राम है इसे आप अपने दिमाग में छाप लो, छाप लो, क्योंकि पूर्व दिशा की जब भी हम क्वेश्चनों में बात करेंगे, जब भी हम चैप्टर में बात करेंगे तो ईस्ट साइड यही होगी, वेस्ट इसके ऑपोजिट होगी, नॉर्थ इसके ऑपोजिट होगी, यहां पे होगी ऊपर की तरफ और साउथ दक्षिण की तरफ। आपके राइट हैंड में पूर्व होगा, आपके राइट हैंड में आपका, आपका भविष्य उदय होगा, इसलिए जब सूर्य उदय होता है तो वो पूर्व दिशा कहलाती है। तो राइट हैंड साइड कैसे याद करोगे? पूर्व होगी। लेफ्ट में जस्ट अपोजिट में आपका पश्चिम होगा। आपकी आंखों के सामने, आपके चेहरे के सामने ऊपर की तरफ नॉर्थ साइड होगी, और आपकी पीठ के पीछे, आपके चेहरे के नीचे नॉर्थ के ऑपोजिट कौन सी होगी? साउथ होगी। इतना आपने ध्यान रखना। अब इनके अगर सब डायरेक्शन की बात करें, हम बीच वाली डायरेक्शन की बात करें तो ईस्ट और नॉर्थ के बीच में नॉर्थ ईस्ट होती है, उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्व।
अगर हम बात करें नॉर्थ वेस्ट के बीच में, अगर हम बात करें तो कौन सी होती है? नॉर्थ वेस्ट, उत्तर पश्चिम और दक्षिण पूर्व, दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम। क्या आप हमें बता सकते हैं सर उत्तर पूर्व क्यों कहा जाता है, पूर्व उत्तर क्यों नहीं कहा जाता? तो इसका जवाब क्या होना है, जो मेन डायरेक्शन है दोस्त, मेन डायरेक्शन केवल उत्तर और दक्षिण थी, नॉर्थ और साउथ थी। इनका जन्म बाद में हुआ है पूर्व और पश्चिम का, पूर्व और, क्योंकि ये प्राइमरी डायरेक्शन है, ये सेकेंडरी डायरेक्शन है, ये सेकेंडरी डायरेक्शन है और ये प्राइमरी डायरेक्शन है। जब जब पुराने काल में समुद्र से यात्रा की जाती थी, जो वो दिशा सूचक यंत्र था वो भी नॉर्थ साउथ को डिनोट करता था दोस्त। ये बात की डायरेक्शन है, ये प्राइमरी डायरेक्शन है, इसलिए यूज किया जाता है उत्तर पूर्व, उत्तर पश्चिम, दक्षिण पूर्व, दक्षिण पश्चिम। ठीक है, समझ पाए? तो चलिए थोड़ा सा और इसको सेशन को अच्छा बनाते हैं और धमाकेदार बनाते हैं। ठीक है, अब हम आपसे पूछेंगे नहीं कि कौन सी तरफ कौन सी डायरेक्शन है, क्योंकि हमने दिमाग में बिठा लिया, हमने ये जो चित्र है, ये जो डायग्राम है वो हमने बिठा लिया। अब देखो, सपोज देखो, आपको ध्यान रखना है प्रत्येक दो डायरेक्शन के मिड में 90 डिग्री का एंगल बनता है, 90 डिग्री का कोण बनता है, 90 डिग्री का कोण बनता है। ये वाला कोण कितने डिग्री का होगा? 90। सेम ये भी 90 का होगा, ये भी 90 का होगा और ये भी 90 का होगा। जब सारे 90 के हो रहे हैं तो एक बिंदु एक सर्कल का तो वैसे भी हमें पता है, क्योंकि हमने मैथ्स भी पढ़ रखी है, मैथ्स भी हमारी जबरदस्त है, तो वो 360 डिग्री का एंगल होता है। ठीक है, अगर इनके मिड में से एक रो खींच दे, इसको कोण को मिड में से डिवाइड कर दे तो 45 degree, 45 degree, same north west में भी हो जाएगा 45 45, साउथ वेस्ट में भी हो जाएगा, साउथ ईस्ट में भी हो जाएगा 45 45। अगर आपसे पूछे, ठीक है, अगर आपसे पूछे क्वेश्चन क्या पूछे, देखो क्वेश्चन पूछे कि बताओ आप हो ईस्ट में, आप हो ईस्ट में और आपको anti clockwise, anti clockwise 180 degree चलना है दोस्त, 180 डिग्री, तो आप कितना मूव करोगे? देखो यहाँ पे है आपका फेस ईस्ट की तरफ है और आपको एंटी क्लॉकवाइज, अच्छा क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज क्या होती है कि हम घड़ी की सुई की दिशा में मूव करें, एंटी क्लॉकवाइज क्या होती है, हम ऑपोजिट मूव करें। अगर आपको खड़े खड़े मूव करना है, टर्न करना है 180 डिग्री, तो 90 डिग्री के लिए आप ऊपर जाओगे, फिर 90 डिग्री के लिए आप तो ऑपोजिट हो जाओगे, बिल्कुल ईस्ट का ऑपोजिट। ये वाली डायरेक्शन कौन सी है, ये वाली डायरेक्शन कौन सी है, वेस्ट डायरेक्शन।
ठीक है, पश्चिमी डायरेक्शन, समझ पाए? अगर आपसे पूछे 135 डिग्री आपको मूव करना है तो 135 के लिए 90 तो ये, फिर 45 ये, तो ये मिड वाली डायरेक्शन हो जाती है दोस्त, मिड वाली डायरेक्शन हो जाती है। किसकी? नॉर्थ वेस्ट की, ठीक है। तो ये बेसिक सी चीजें हैं, आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा जब आपको बोले वामाव्रत दक्षिणाव्रत, तो दक्षिणाव्रत तो क्लॉकवाइज को, क्लॉकवाइज को हिंदी में दक्षिणाव्रत कहा जाता है। अगर वामाव्रत एंटी क्लॉकवाइज बोले तो हम घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में चलेंगे दोस्त। साथ के साथ आपको पाइथागोरस प्रमेय का भी पता होना चाहिए। जब चली गई दूरी का, जब चली गई दूरी का चित्र किसको डिनोट करे? चित्र एक त्रिभुज को डिनोट करे जिसका एक एंगल 90 डिग्री को रिप्रेजेंट करता हो, तो वहां पे क्या होगा? देखो ये आधार हो गया, ठीक है, आधार, ये लंब हो गया और ये कर्ण हो गया, कर्ण हो गया। तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या बनता है? फॉर्मूला क्या बनता है? कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या होता है? आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है, लंब का स्क्वायर, ये होता है। तो साथ के साथ आपको ये भी ध्यान में रखना है, ठीक है। इतना सा समझ लो, ठीक, थोड़ा सा हिंदी को भी समझो, थोड़ा सा इंग्लिश को भी समझो। हम बात करेंगे क्वेश्चनों की, बाइलिंगुअल बात करने वाले हैं हम क्वेश्चनों की दोस्त। तो चले आगे, आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चनों को स्टार्ट करते हैं, बेसिक से चलेंगे। फॉर एग्जाम्पल, अब देखो बेसिक से चलने से पहले थोड़ा सा और समझ लो। जैसे कोई व्यक्ति है वो ईस्ट डायरेक्शन की ओर जा रहा है, ईस्ट डायरेक्शन की ओर जा रहा है। यहां से जब भी अगर दाएं राइट लेफ्ट मुड़ने के लिए कहेगा, दाएं बाएं मुड़ने के लिए कहेगा, तो बाय डिफॉल्ट 90 डिग्री मूव करता है सर, 90 डिग्री ही मूव करना है। अगर आपसे पूछे, जैसे कोई व्यक्ति है, सपोज ये वाला व्यक्ति है, ये हम है, और हम अपने अकॉर्डिंग मूव करेंगे दोस्त, अपने अकॉर्डिंग। अगर हमें हम राइट मूव करने के लिए कहेगा तो हम अपने राइट मूव करेंगे, और अगर लेफ्ट की बात करेंगे तो हम अपने अकॉर्डिंग लेफ्ट मुड़ना है। पूरे डायरेक्शन चैप्टर में, पूरा सिटिंग अरेंजमेंट में, पूरा पजल में, पूरा आपका रैंकिंग एंड ऑर्डरिंग में जब भी बात की जाएगी राइट लेफ्ट मूव करने की, तो हम अपने अकॉर्डिंग, पूरे Reasoning में दोस्त अपने अकॉर्डिंग ही हम राइट लेफ्ट मूव करने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, जब भी एक इंसान यहां खड़ा हो, यहां खड़ा हो दोस्त, तो इसका राइट अपना राइट, राइट, ठीक है, इसका लेफ्ट अपना लेफ्ट। अगर ये कहे कि भैया राइट मुड़ जाओ तो हम अपने अकॉर्डिंग मुड़ जाएंगे, अगर ये कहे लेफ्ट मुड़ जाओ तो, तो भी हम अपने अकॉर्डिंग मुड़ने वाले हैं। यहां तक क्लियर है दोस्त, आगे चलते हैं। अब देखो क्वेश्चन में देखो, एक व्यक्ति ईस्ट की तरफ जा रहा है, फिर वह फिर वह राइट मूव करता है और कुछ दूरी चलता है तो राइट मूव हो गए। इधर हम जा रहे हैं, हमारा राइट इधर ही है, थोड़ी दूर चले, फिर लेफ्ट मुड़ जाना है। अब इधर नीचे जा रहा है, इसका ये तो जो क्लॉकवाइज तो हो जाता है राइट, एंटी क्लॉकवाइज हो जाता है लेफ्ट, तो लेफ्ट की तरफ मुड़ गए। बताओ आप कौन सी डायरेक्शन जा रही है, तो ईस्ट डायरेक्शन में हम जा रहे हैं। तो आपको ध्यान क्या रखना है, ध्यान क्या रखना है, जब भी डायरेक्शन की बात होगी और आपसे पूछेगा कि पाँच किलोमीटर चला, सात किलोमीटर चला, दस किलोमीटर चला, बीस किलोमीटर चला, व्हाट एवर जितना भी चला, जितना भी टर्न हुआ, मूव हुआ, आपको क्या करना है, आपको सीधा सिंपली क्या करना है, राइट लेफ्ट के पेयर बनाने। जब भी डायरेक्शन की बात होगी राइट लेफ्ट के पेयर बनाने, जितने बन रहे हैं उतने, और काट देने। देखो क्वेश्चनों में समझते हैं हम। क्वेश्चन नंबर पहला आप लोगों की स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर पहला आप लोगों की स्क्रीन पे आ चुका है, ठीक है। थोड़ा सा हम खुद को नीचे कर ले, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पहला, भैया क्वेश्चन नंबर पहला क्या कह रहा है, ठीक है, देख पा रहे हो, राम गोज फोर किमी, राम जाता है, राम जाता है, कहाँ जाता है भैया, कहाँ जा रहे हो, ठीक है। राम गोज फोर किमी in the east and then goes five किमी after turning to the left and then goes four किमी after turning to the left. ठीक है भैया, ये कह रहा है राम चार किमी पूर्व दिशा की ओर चलता है, उसके बाद बाईं ओर मुड़कर पांच किमी चलता है और फिर बाद में बाईं ओर मुड़कर चार किमी चलता है। तो बताओ अब इस बिंदु से, अब इस बिंदु से उसका घर कितनी दूरी पर है और उसका शुरुआती बिंदु जहां से उसने स्टार्ट करा वो किस डायरेक्शन में। तो देखो पूर्व दिशा में जा रहा है सबसे पहले, तो हमने कर दिया पूर्व दिशा में, ठीक है, पूर्व दिशा में चलता। उसके बाद में यहां से लेफ्ट मूव करेगा, देखो चार किमी, ये कितना हो गया चार किमी। अब लेफ्ट मूव करा, ठीक है, लेफ्ट मूव कर दिया, कितना पांच किमी चलता है, ठीक है, ये पांच किमी हो गया। अब उसके बाद फिर से बाईं ओर मुड़कर चार किमी चलता है, तो फिर से बाईं ओर मुड़कर चार किमी चला, ठीक है, चार किमी चला गया, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। तो बताओ अब इस बिंदु से उसका घर कितनी दूरी पर है, उसका घर कितनी दूरी पर है और उसका शुरुआती, शुरुआती बिंदु किस साइड में। अब देखो स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा, ये वाला। देखो चार किमी ये है तो चार किमी वापस आएगा तो सेम डायरेक्शन जो दूरी होगी वो बराबर होगी, ठीक है दोस्त, बराबर होगी। अगर हम बात करें इसकी तो ये अगर पाँच किमी है तो यहाँ पे भी पाँच किमी होगी, बीच में भी इनके गैप पाँच किमी होगा, ठीक है।
पाँच किमी होगा। तो शुरुआती बिंदु इस अंतिम बिंदु से शुरुआती बिंदु बताओ कितनी दूरी पर? पाँच किमी। सिंपल है दोस्त, समझ पा रहे हो? ठीक है, समझ पा रहे हो, पाँच किमी है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। और आपसे पूछा है ये जो अंतिम बिंदु है, ये जो अंतिम बिंदु है, इससे ये वाला शुरुआती बिंदु किस साइड में? तो भैया हमने देखा था, हमने डायग्राम देखा था, अगर हम यहाँ खड़े हैं तो ये वाली पूर्व पश्चिम, ठीक है, पश्चिम हो गई, उत्तर हो गई और ये दक्षिण हो गई। बताओ यहाँ पे कोई इंसान खड़ा है तो उसके नीचे की डायरेक्शन कौन सी होगी? साउथ। कौन सी होगी? South direction. अंतिम बिंदु से शुरुआती बिंदु किस साइड में है? तो हमने यहाँ डायग्राम बना के आपको दिखाया कि ये वाली डायरेक्शन कौन सी है? साउथ डायरेक्शन है। बताओ, सिंपल था क्वेश्चन था, आसान था। जैसे जैसे वो मूव करने के लिए कहेगा हम उसी अकॉर्डिंग बढ़ते जाएंगे दोस्त, बढ़ते जाएंगे। तो चलिए ये क्वेश्चन तो आसान था, बच्चों वाला क्वेश्चन था। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन पे, ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे पूछता है राजू चार किलोमीटर उत्तर दिशा की ओर चलता है दोस्त। Raju goes four kilometre towards the north and then turns to his right. उसके बाद में अपने दाईं ओर मुड़ता है एंड वॉक्स तीन किमी और तीन किमी चलता है। How far is he now from the starting point? Starting point से अब वह कितनी दूरी पर? तो देखो राजू चार किलोमीटर नॉर्थ साइड में गया, तो नॉर्थ साइड कौन सी होगी? ऊपर की तरफ, ठीक है, आंखों के सामने, राइट हैंड पे ईस्ट, लेफ्ट हैंड पे वेस्ट, आंखों के सामने नॉर्थ और ऑपोजिट में साउथ, ठीक है। यहां तक चला, कितने किलोमीटर? चार किलोमीटर, हमने लिख लिया चार किलोमीटर। उसके बाद दाएं मुड़ता है और तीन किमी चलता है, तो राइट हैंड में मूव कर लिया, कितना? तीन किमी, कोई दिक्कत नहीं। तो बताओ यहाँ पे और यहाँ पे अब दोनों बीच में कितनी दूरी है, यहाँ से लेके यहाँ तक कितनी दूरी है? तो हमने क्या कहा था, जब चली गई दूरी का जो आकार है, जो चित्र है, वो पाइथागोरस प्रमेय के अकॉर्डिंग त्रिभुज का बनाता है, 90 डिग्री त्रिभुज को डिनोट करता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखो ये आधार हो गया, ये उस पे लंब हो गया, और ये कर्ण पूछा है आपसे, ये वाली दूरी पूछी, यहाँ से कर्ण पूछा है, कर्ण पूछा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, बेस हो गया हमारे पास, लंब हो गया और कर्ण हो गया। तो कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या होता है, हमने देखा था कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हमें ये वाली दूरी ज्ञात करनी है तो हम करेंगे फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर बराबर कर्ण का स्क्वायर। तो कितना हो गया, चार चौके सोलह, तीन तीन नौ, नौ और सोलह कितना हुआ पच्चीस।
तो हमें स्क्वायर थोड़ी ज्ञात करना है, जब स्क्वायर हटाएंगे तो अंडर रूट में हम रख देंगे 25, तो के की वैल्यू कितनी आ गई, 5 किमी, 5 किमी। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? हमने क्या करा सर, हमने क्या करा, सबसे पहले हम चले नॉर्थ में, नॉर्थ में चलने के बाद हम मुड़ गए राइट हैंड साइड में, और यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी पूछी है, तो हमने क्या करा, ये 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, ये 3 किमी हो गया, ये 4 किमी हो गया, ठीक है, ये 4 किमी हो गया। तो हमने क्या करा, सीधा सिंपली क्या करा, 4 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर बराबर कितना हुआ, 25, ठीक है। और हमें ये वाला पूछा है, ये वाला, तो हम क्या करेंगे, कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है 25, तो के बराबर इसको अंडर रूट में ला दिया हमने, तो ये कितना हो गया, 5 किमी। सिंपल था, आसान था, <clears throat> कोई मुश्किल नहीं है, ठीक है, बहुत आसान है, बहुत बच्चों वाला क्वेश्चन। तो चलिए आगे क्वेश्चन पे देखिए, ये तो था बच्चों वाला क्वेश्चन, अब देखते हैं बड़ों वाला क्वेश्चन, ठीक है। अब देखते हैं आगे वाला क्वेश्चन। आगे वाला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे लिखा हुआ है, लिखा हुआ है कालू वॉक्स कितना किलोमीटर भैया, ठीक है। क्वेश्चन को थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन में कह रहा है कालू 25 किलोमीटर पूर्व दिशा की ओर चलता है, उसके बाद बाएं मुड़कर 5 किलोमीटर चलता है। तो सीधा सीधा हम चल लेंगे, पहले पूर्व दिशा की ओर चलना है, कितना, 25 किमी, फिर उसके बाद में लेफ्ट साइड में मुड़ जाना है, लेफ्ट साइड में मुड़ जाओगे, ठीक है, ये हमने लेफ्ट साइड में मूव कर लिया, ठीक है। लेफ्ट साइड में अगर हम मुड़ गए, उसके बाद 5 किलोमीटर चले, उसके बाद वह टी पॉइंट, तो ये पॉइंट कौन सा हो गया, टी पॉइंट हो गया, यहाँ पे टी पॉइंट हो गया। उसके बाद दाएं मुड़कर कितना, 5 किमी चलना है, दाएं मुड़कर हमने कितना चला, 5 किमी यहाँ पे आ गया। फिर दक्षिण की ओर साउथ में फेस कर लिया तो दक्षिण नीचे हो जाएगा, नीचे होता है दक्षिण, कितना, 5 किमी, तो ये भी 5 किमी। तो अब पूछ रहा है शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी पर है, शुरुआती बिंदु से अब वह कितनी दूरी, तो देखो स्टार्टिंग पॉइंट अंतिम पॉइंट। अब एक बात बताओ, देखो ध्यान से, ये वाली दूरी 5 किमी, ये वाली दूरी 5 किमी, तो यहां से जितना ऊपर जाएगा उतना ही यहां तक बराबर में नीचे आएगा इसके बराबर में, और ये वाली अगर 5 है तो बीच में भी 5 होगी, और यहाँ पे भी कितनी होगी, 5 किलोमीटर, कितनी होगी, 5 किलोमीटर। तो क्या हम जोड़ नहीं सकते, 25 यहां तक 25, ये वाली 5 होगी, अंतिम बिंदु ये है, तो 25 और 5 कितना हो गया, 30। तो 30 is the correct answer of this question. बहुत आसान था, आपको सीधा सीधा चलना है। क्या करना है दोस्त, सीधा सीधा आपको चलना है और आपको डायग्राम बना देना है, और डायग्राम बनाने के बाद आपको क्या कर देना, आंसर टिक कर देना दोस्त, टिक कर देना। चले आगे क्वेश्चन में, अगले क्वेश्चन में आसान था, सिंपल था। अगला क्वेश्चन फिर से आप लोगों की स्क्रीन पे देखो, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जो मीना है, मीना मीना दस किमी उत्तर की ओर चलती है, उसके बाद छह किमी दक्षिण की ओर चलती है, ठीक है। दस किमी तो मीना उत्तर की ओर चली, ठीक है। उत्तर कहाँ होता है? ऊपर की तरफ। दक्षिण अपने वापस आ जाओ भैया, दक्षिण की ओर छह किमी वापस आ गई, यहां तक वापस आ गई छह किमी, ठीक है। अगर ऊपर वाली छह है, यहां तक टोटल दस है, तो नीचे कितनी बचनी है फिर? चार बचनी है, ठीक है, चार बचनी है नीचे, चार बचनी है। यहां तक समझे, यहां तक समझे। अब यहां पे आने के बाद छह किमी आने के बाद तीन किलोमीटर पूर्व दिशा, तो ईस्ट डायरेक्शन कौन सी होगी? ये वाली, ये कितनी होगी? तीन। अब क्या पूछ रही है तो बताओ, अब वह अपने शुरुआती बिंदु से, स्टार्टिंग पॉइंट से कितनी दूरी पर? तो भैया यहां से लेके ये स्टार्टिंग हो गया, ये एंड पॉइंट हो गया घूम घाम के, तो ये वाली दूरी बतानी है आपको डायरेक्शन। तो देखो चली गई दूरी का नब्बे डिग्री एंगल वाला आपको पाइथागोरस पर में क्लिक हो रहा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहां से ये दूरी कितनी है चार, ये दूरी कितनी है तीन, तो आधार का स्क्वायर लंब का स्क्वायर बराबर कर्ण का स्क्वायर होता है, तो के का स्क्वायर बराबर कितना होगा, चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, तो ये कितना हो गया चार चौको सोलह, नौ तीन तीन नौ, तो पच्चीस हो गया। के का स्क्वायर बराबर पच्चीस हो गया, पर हमें स्क्वायर थोड़ी ज्ञात करना, हमें सिंपली के ज्ञात करनी ये वाली दूरी, तो के बराबर under root twenty five then पाँच किमी आ जाएगा, पाँच किमी। तो पाँच किमी एक ही ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर बी। और आपसे पूछा भी है कि कौन सी दिशा में भी है, कहां से, शुरुआती बिंदु से। तो इस वाली डायरेक्शन से अगर ये वाली डायरेक्शन चेक करें, यहाँ पे आप डायरेक्शन का डायग्राम बनाओ, डायग्राम बनाओ, ईस्ट हो गया और ये नॉर्थ हो गया, तो नॉर्थ ईस्ट हो गया मिड में, ये वाला बिंदु नॉर्थ ईस्ट हो गया, ये वाला बिंदु कौन सा हो गया दोस्त, नॉर्थ ईस्ट हो गया, नॉर्थ ईस्ट ये वाला बिंदु। यहां से यहां से खड़े होके देखो आप, अब ये कौन सा हो गया, नॉर्थ ईस्ट। क्लियर है? शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी, पांच किमी, और नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट में। आगे चले अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे, एक घड़ी साढ़े सात बजे का समय दर्शाती है, एक घड़ी साढ़े सात बजे का समय दर्शा रही है, कोई बात नहीं दर्शाओ। एक घड़ी साढ़े सात बजे का समय दर्शाती है, यदि मिनट की सुई पूर्व दिशा को डिनोट करती है तो घंटे वाली सुई किस दिशा में होगी। देखो ये आपकी एक घड़ी है, ठीक है, और साठ यहाँ पे बारह, यहाँ पे छः, यहाँ पे तीन, यहाँ पे हमने कितना करना है नौ, यहाँ पे सात, यहाँ पे आठ, ठीक है। साढ़े सात बजेंगे तो मिनट वाली तो फिक्स होगी छः पे, तीस मिनट पे, और ये मिड में होगी भैया। घंटे वाली सुई, घंटे वाली सुई कहाँ होगी, मिड में होगी। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, साढ़े सात का टाइम बजा दिया। अब अगर मिनट की ईस्ट होगी, देखो मिनट की दिशा ईस्ट होगी तो भैया वेस्ट कौन सी होगी, जस्ट ऑपोजिट, ऑपोजिट बारह पे कौन सी दिशा होगी, पश्चिम दिशा। बारह पे कौन सी होगी, पश्चिम दिशा। ये साइड साउथ को डिनोट करेगी तो ये साइड किसको डिनोट करेगी, नॉर्थ को डिनोट करेगी।
ठीक है, क्लियर है। क्योंकि देखो जब हमने डायग्राम देखा था यहाँ पे ईस्ट था तो ईस्ट की एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज कौन थी, थी कौन थी? साउथ। जैसे जैसे अब देखो, अच्छा इसमें हमने देखो एक बार कलर चेंज कर लेते हैं, कलर चेंज कर लेते हैं। देखो ये वाली एक डायरेक्शन बना देते हैं, बारह छः मिनट की सुई यहाँ पे हो गई, आवर वाली सेवन के पास हो गई, सेवन के बीच में। तो देखो ये वाली ईस्ट हो गई और हमने डायरेक्शन क्या बनाई थी, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ, ठीक है, नॉर्थ और साउथ। अगर ईस्ट नीचे आ रही है तो साउथ भी पीछे जाएगी, तो ये वाली डायरेक्शन कौन सी हो गई, साउथ, और ये वाली डायरेक्शन कौन सी हो गई, नॉर्थ, ठीक है, नॉर्थ। क्लियर है यहाँ तक, ईस्ट के अपोजिट वेस्ट, ठीक है, अब सही है, अब सही है दोस्त, अब सही है, ठीक है। हमने क्या करा, जब डायग्राम बनाया तो ईस्ट यहाँ पे थी, वेस्ट यहाँ पे, नॉर्थ यहाँ पे थी, वेस्ट यहाँ पे थी, साउथ नीचे थी। जैसे ही ईस्ट अगर यहाँ आ रहा है तो साउथ भी पीछे चला जाएगा, साउथ भी पीछे चला जाएगा। तो अब आपसे पूछा है कि मिनट की सुई, सॉरी जो घंटे वाली सुई है वो किस दिशा में, तो घंटे वाली सुई ये वाली हो गई, ये वाली डायरेक्शन कौन सी है, ईस्ट और साउथ, ईस्ट और साउथ हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा जोड़िए दोस्तों को, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और अगर डिफेंस की तैयारी करना है तो जुड़ जाइए Brain Bucks की टीम के साथ, क्योंकि Brain Bucks टीम तत्पर है आप लोगों के लिए, आपके सपनों को पूरा करने के लिए। तो इजाजत दीजिए दोस्त, मिलते हैं, धन्यवाद, जय हिंद।